नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, chanakya Niti Chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। Chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए Chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
दोस्तों, आचार्य Chanakya ने chanakya Niti में मनुष्य जीवन से जुड़ी कई बातों के बारे में बताया है जिनका ध्यान सभी को रखना चाहिए। chanakya Niti में चार ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जिनको महापाप माना जाता है। इन कामों को करने पर मनुष्य को निश्चित ही कई दुखों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए जानते हैं उन्हीं चार कामों के बारे में। नंबर एक, गुरु पत्नी के साथ संबंध बनाना। दोस्तों, आचार्य Chanakya बताते हैं गुरु मनुष्य को अच्छे बुरे का ज्ञान देता है। गुरु को पिता के समान और गुरु पत्नी को माता के समान मानना चाहिए। गुरु पत्नी के साथ संबंध रखने वाले या फिर गुरु पत्नी को बुरी नजर से देखने वाले मनुष्य को ब्रह्म हत्या से बड़ा पाप लगता है। दोस्तों, गुरु पत्नी के साथ समागम करने वाले मनुष्य के पापों का प्रायश्चित किसी भी तरह से संभव नहीं है। ऐसे मनुष्य को जयंती नामक नरक में उनके पापों की सजा मिलती है। नंबर दो, चोरी करना। आचार्य Chanakya बताते हैं जो मनुष्य दूसरों की वस्तु हड़पने या चुराने का प्रयास करता है वो महापापी माना जाता है। दोस्तों, किसी और की वस्तु को छल से पाने या चुराने से मनुष्य के जीवन के सभी पुण्य कर्म नष्ट हो जाते हैं। चोरी की हुई वस्तु से कभी भी लाभ नहीं मिलता, बल्कि उसकी वजह से नुकसान का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, चोरी करने पर उसके साथ-साथ उसके मित्रों और परिवार को भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। चोरी करने वाले मनुष्य या ऐसे काम में साथ देने वाले मनुष्य को तमिश्र नामक नरक में दुख भोगने पड़ते हैं। मनुष्य को कभी भी यह पाप नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, शराब पीना। दोस्तों, आचार्य Chanakya बताते हैं स्त्री हो या पुरुष, सभी को शराब से दूर ही रहना चाहिए। किसी भी प्रकार की शराब पीने से मनुष्य महापाप का भोगी बन जाता है। ऐसे मनुष्य पर भगवान कभी प्रसन्न नहीं होते और उसे हमेशा परेशानियों का सामना ही करना पड़ता है। शराब पीने और पिलाने वाले मनुष्य को विलेपक नामक के नरक में यातनाएं दी जाती हैं। मनुष्य को कभी भूल कर भी शराब नहीं पीना चाहिए। नंबर चार, ब्राह्मण की हत्या। दोस्तों, ब्राह्मण भगवान ब्रह्मा के मुख से उत्पन्न हुए हैं। chanakya neeti में ब्राह्मणों को सबसे ऊंचा स्थान दिया गया है। आचार्य Chanakya जी बताते हैं, ब्राह्मणों को पूजा करने के योग्य माना जाता है। अगर कोई मनुष्य जानकर या भूल से भी किसी ब्राह्मण की हत्या कर देता है तो उसे ब्रह्म हत्या का पाप लगता है, क्योंकि यह महापाप माना जाता है। ऐसा कार्य करने वाले मनुष्य को जीवन भर दुखों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, सिर्फ ब्रह्म हत्या करने वाला ही नहीं, बल्कि ऐसे काम में साथ देने वाले मनुष्य को कुंभीपाक नामक नरक में यातना सहनी पड़ती है। इसलिए मनुष्य को भूल कर भी ब्रह्म हत्या में भाग नहीं लेना चाहिए।
दोस्तों, NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.